नमस्कार दोस्तों स्वागत आपको माँ चले में अमर lorsque्राज के स्विढ़ों बात करने बाले हैं अगनी बीड अर्मी रैली वेकनसी के बारे में तो अब किस तरीके से आप लोग को आवेदन करना है कहां से आप लोग को आवेदन करना है आपको आ पिस वैबसाइट करना है या फिर आपको अपने गुझिर सी या या यहाप देख पहूंगे YTC जहीसे आप अपने Google में YTC टाइप करते हैं सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर किलिक करके आपको इस वेब साइट पर चले आना है उसके पर थो असा नीचे आना है यहाँ पर आप लोगों को जो है सबसे नीचे चले आना है और यहाँ पर आप देख पाऊं दोस्तों कि latest update और latest job में आपको देखने को मिलेगा इंडियन आर्मी अगनी भी rally recruitment 2022 तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है कुछ इस तरीके से आप लोगों का पोस्ट अहाँ पर ओपन हो जाएगा मैंने यहाँ पर पूरा जानकाई दे रखा है यहाँ पर आप लोग कोई भी फी नहीं लगन गया है इसके अंदर कॉंगों से जिला आता है वो भी आप लोगों को आप बताए गया है मानलेजे के आप यहाँ पर और अरंगाबाद गया जमूर जहानाबाद कैमूर लखिस्राय नालंदा नाबादा इन सभी जिलों से आते हैं तो आपनों को ARO गया में आविदन करना ह अगर आप आप पर पतना बक्सर भोजपूर से आते हैं तो ARO दानपूर में आप लोगों को आविदन करना होगा अगर आप आप लोगों को ARO कटिहार में आप आविदन करना होगा आप लों का चार ARO बनाया गया है बिहार में जिसमें कि आप लोग को आबेदन करना होगा अपने जिले के हिसाब से अब यहां पर आप देख सो हो दोश्तों कि आप लोग का जो आप लोग को चले आना है सबसे नीचे जो है आप लोग का यहाँ पर फोर online apply का link है clicker पर click करना है तो जैसे आप यहाँ पर clicker पर click किज़ेगा इंडियर आरमी का जो website है वो आप लोग का open हो जाएगा यहाँ पर सबसे पहले आप लोग को registration करना हो तो यहाँ पर अगनीपत का option है यहाँ पर आना और यहाँ पर आप लोग को login इन और apply online का option है यहाँ पर आपको click करना है click करने बद कुछ इस तरीके से आप लोग का जो website है वो आप लोग का open हो जाएगा कुछ इस तरीके से आप लोग का जो website है वो open हो जाएगा इस तरीके से आप लोगों को open हो जागा यहाँ पे आप लोगों को जो estate है वो आप लोगों को select करना है मेरा बिहार है तो बिहार यहाँ पे select करेता हूँ तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे बिहार select करने बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को जो आधार नंबर अपना रह करना है तो मैं फिल कर लेता हूं उसके बाद आपको इहां पर दिखाता हूं जैसे आप आप पर सब्मीट करते हैं आपनों का इमेल इडी होगा उसपे एक OTP जाएगा और यह जो क्यापचा यह डालकर आपनों को सब्मीट पर किलिक करना है अगर आपनों का OTP नहीं आता है करना है दुबारा आपनों का जो OTP वो जैसे आप यहां पर OTP ढालते हैं आप लोगों का कुछ इस तरीके से आप और ओपन हो जाएगा यहां पर आप देखवा हूं कुछ इस तरीके से आप अपनों का जो प्रस्नल डीटेल होगा वह उपर में आपनों का शो कर देगा यानि कि यहाँ पे आप मेरेड हैं अनमेरेड हैं वो आपनों को हाँ पर बताना होगा अपना हाइट सलेक करना है कि आपका हाइट कितना है वो आपनों को हाँ पर बताना है जो भी आपनों का हाइट रहेगा वो आपनों को हाँ पर बता जेना है उसके पर आपको हाँ पर नी तो 12th आप यहाँ पर appearing यानि कि आप ही 12th कर रहे हैं या फिर पास हैं तो पास आप लोगों को हाँ डाल देना है उसके पाद यहाँ पर आप लोगों का बोला जाया है दोस्तों कि आपने जो ए 10th किस बोर्ड से किया है तो माल लिजे कि CBSE हो गया, ICSE हो गया, Open School हो गया या फि यहाँ अपर पहले से candidate है तो और भी डीटएड हो गा जाएगा अगर आप नहीं है तो यहाँ आप लोगो का कर देना है यहाँ है यूजर नेम आप लोगोंगा за सबस्वाथ आप लोगों का लोगों आप लो रहेगा ऊंनि की मुछ आ ख。 पर एक जो है आप लोग का सिंबोल माल लिजे के हैच या फिर आप लोगा जो यहाँ पर एड़ रेट होता है वो आप यहाँ पर डालीएगा इस बात का आपको ध्यान रखना यह आपको जो क्यप्चार डल कर आपको सेफ पर क्लिक करना है तो मैं जो साग कुछ फिल कर लेता मैं जो यहाँ पर इलिजबल हूँ तो यहाँ पर आप देख लिए कि सबसे पहले अगनी भी जेनरल ड्यूटी के लिए मैं यहाँ पर अपलाई कर सकता हूँ और अगनी भी ट्रेट्समेंट और आपको अपलाई कर सकता हूँ तो यहाँ पर आप लोग को अपलाई करना है जिसे आप आपे क्लिक करते हैं उपनरे स्व का आपनर आपको पडाले हaca आपना अपर चाहिए, उपन्हों का पर चाहिए और आपना प्लोड करना है, आपको पता नहीं है कि कहां से photo का size कम करना है आपको करना क्या है आपको जो वाइटरी सी website पे आना है current टूल पे आपको किलिक करना है और यहां पर आप लोग देखवाँगे compress image का option है यहां पर किलिक करके आप अपना photo का size या फिर जो आप लोगों सीनेचर है, उसका साइज गम कर सकते हैं, उसके बाद उपर आप लोगगा डिटेल्स हो करेगा, यहाँ पर आप लोगों को religion सलेक करना है, यह कौन सा religion है, हिंदू, मुसलिम जो भी होगा आप आप एहाप पीहार से हैं तो उस्वाद यहाँ पे से बिहार लिख कर ने कि बाद कुछ का आप लोगा आ जाएगा रहां पे हाउस नमर चाहें तो यहाँ पे आप लोगको एडरेस डालना है यहाँ पर अपने विलेज का नाम डालना है यहाँ पर आपनों का city जो होगा यानि कि आपका जो सहर पड़ता है जो भी आपका जीला होगा वही डाल दीजेगा यहां पर आपको घ्लिक करना है यहां पर आपको कुछ यहां पर सेम आप आ जाएगा अब दोस्तों यहां पर आप का अगला step आता है detail का यहाँ पे आप लोगों को दोस्तों डीटेल अपना भरना है कि आप जो आप अस्पोर्ट कोटा से हैं तो यहाँ पे yes कर सकते हैं नहीं तो no रहने दिजीगा अगर NCC अगर आप है तो यहाँ पे आप जो yes कीजेगा नहीं तो no अगर आपके पास NCC certificate है तभी आप यहाँ पे yes कीजेगा इस बात का आप लोगों को अहाँ पे ध्यान रखना है उसके बद आप लोगों का highest qualification क्या है आप जो 10th पास है 12th पास है आप यहाँ पे सलेक कर दिजेगा उसके बद यहाँ पे आप लोगों का पुछा जाए दोस्तों कि क्या आपके पास जो है large motor vehicle का यहाँ पे जो लाइसेंस है yes यहाँ पे कीजेगा या तो new कीजेगा जो भी आप लोगों कर दिजेगा उसपाद यहाँ पे save and continue पर आपको किलिक करना है save and continue पर क्लिक करने जोस्तों यहाँ पे औप लोगों का education detail पूछा जा रहा है अब यहाँ पे आप दिख़ यानि कि अपने estate board से थे तो आप आप लोगो सेलेक करना है उसके बाद यहांपर पासिंग year आपने कब यहां पर 10th पास किया है वो आप लोगों को आप डालना है जो भी year होगा वो डाल दीजिएगा उसको बाद यहांपर रॉल नंबर डालना है यहां पर certificate नंबर डालना है और उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे continue पे click करना है तो सारा आपनों का आपनों का application फिल हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे आप submit कर सकते हैं। सारा कुछ fill करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपनों का application होगा उसका preview आपनों का सुख कर देगा। अगर कुछ edit करना है तो आप edit कर सकते हैं कोई भी दिकत नहीं है। उसको दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को history of application पे आना है और यहाँ पे आप देख पाऊँ कि अभी जो आप लोगों का application हो open है तो यहाँ पे view पे click करके आप देख सकते हैं आप लोगों का अस्टेटरस open द दिखा दिया है। आसा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आ हुआ गड़े वीडियो पसंद आ है तो लाइक केस्ट ब्लोगों को सब्सक्राइब को जानकारी मिल सके। मिलते नेक्स में तक के लिए धन्यवाद।